इस कहानी की शुरुआत होती है एक राजा से, जो बहुत ही दयावान और प्रजाप्रिय था। उसकी एक बेटी थी, वह बहुत ही सुंदर और बुद्धिमान थी। राजकुमारी जब बड़ी हुई तो राजा को उसके विवाह की चिंता सताने लगी। राजकुमारी के लिए वर ढूँढने से पहले राजा ने राजकुमारी की राय जाननी चाहिए। राजकुमारी ने काफी सोच विचार कर अपने पिता से कहा, पिताजी, जो व्यक्ति मेरी पसंद का दीपक ला देगा, मैं उसी से विवाह करूँगी। अगले दिन राजा ने राजकुमारी की शर्त के साथ स्वयंवर की घोषणा कर दी। स्वयंवर का दिन आ गया। हाथ में दीपक लिए हुए युवकों की कतार लग गई। वह भी बहुत ही लंबी कतार। कोई युवक राजकुमार था तो कोई नगर सेठ, कोई साहूकार था तो कोई साहसी बहादुर। सबके पास तरह तरह के दीपक थे, छोटे, बड़े, सोने, चांदी के हीरे, जवाहरात के जगमगाते सुंदर नक्काशी वाले दीपक। राजकुमारी सबके दीपक देखती हुई कतार के अंत तक जा पहुँची, मगर अब तक उसको मनपसंद दीपक नहीं मिला। लेकिन कतार के अंत में खड़े युवक के हाथ में कोई दीपक नहीं था। राजकुमारी ने उस युवक से पूछा, आप अपने साथ दीपक नहीं लाए? युवक ने दाएँ बाएँ देखा, थोड़ी सी गीली मिट्टी उठाकर एक गोला बनाया और फिर उसे बाएँ हाथ में लेकर उसने अपने दाएँ कुहनी से दबा दिया। मिट्टी का दीपक तैयार हो गया। राजकुमारी ने मुस्कुराकर वरमाला उस युवक के गले में डाल दी। दोस्तों, दीपक का काम प्रकाश से देना है, फिर चाहे वह सोने का हो या मिट्टी का। जिस समय प्रकाश की जरूरत हो, तब क्या हम सोने या चांदी के दीपक को ढूँढने अथवा खरीदने निकलेंगे? राजकुमारी को दीपक की जरूरत नहीं थी। दरअसल वह तो सिर्फ प्रतिभा और दूरदर्शिता की परीक्षा ले रही थी।